अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेंटी फिफ्थ मार्च से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं। चलिए एक्वेरियस, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है कंडीशनिंग, और इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं लॉयन शीप के बीच में है और इस कार्ड के पीछे एक स्टोरी है जहाँ पे ये जो लॉयन है ये शीप के साथ पला बड़ा है और इसी वजह से ये भूल जाता है कि ये लॉयन है, शीप के जैसे बिहेव करना शुरू कर देता है, शीप के जैसे रहना शुरू कर देता है। और जब एक दिन ये तालाब के पास जाता है, तालाब में अपनी रिफ्लेक्शन देखता है, इसको एहसास होता है ये लॉयन है, इसके अंदर बहुत पोटेंशियल है, बहुत स्ट्रेंथ है, पावर है। तो देखिए इसी तरीके से ये कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि अपने प्रोफेशनल फ्रंट में या तो इस वीक या फिर अदरवाइज आप सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस के हिसाब से एडजस्ट कर रहे हैं, कहीं अपनी ट्रू पोटेंशियल, ट्रू कैपेबिलिटीज़ को नहीं रियलाइज़ कर रहे हैं, नहीं यूटिलाइज़ कर रहे हैं, और इसी वजह से शायद जो आप अचीव करना चाहते हैं या फिर कर सकते हैं उसको नहीं अचीव कर पा रहे हैं। तो एक तरीके से ये कार्ड आप लोगों के लिए रिमाइंडर है कि अपनी true strength, capabilities, potential, talent, skill को पहचानें ताकि जो भी आप चाहते हैं अचीव करना उसको आप अचीव कर पाएँ। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द क्रिएटर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है या तो सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस पर्सनल फ्रंट में ऐसे हैं जहाँ पे आप बहुत एंथुजियास्टिक, बहुत एक्साइटेड महसूस कर रहे हैं, या फिर you know जो भी आप पाना चाहते हैं अपने पर्सनल फ्रंट में बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं, बहुत ही एक बिंदास होके आप उसी चीज़ के लिए आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। क्योंकि क्रिएटर के कार्ड में एक मेल फिगर है तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपके पर्सनल फ्रंट में कोई मेल फिगर हैं जिनकी वजह से एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट, एक बहुत ही करेजियस, डेयरिंग एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं, या फिर कोई मेल फिगर आपको जो भी आप अपने पर्सनल फ्रंट में चाहते हैं उसको अचीव करने के लिए सपोर्ट कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, मोटिवेट कर रहे हैं। तो all in all personal front के लिए काफ़ी ब्यूटीफुल, काफ़ी एक फुल ऑफ एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। एंड प्रोफेशनल फ्रंट में देखिए, मैं ये नहीं कहूँगी कि कुछ भी गलत रह रहा है, बट येस आप अपने ट्रू पोटेंशियल को नहीं रियलाइज़ कर पा रहे हैं, आप एडजस्टमेंट्स, कॉम्प्रोमाइजेस कर रहे हैं, तो इस चीज़ को ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें।
एंड इन जनरल या फिर guidance से आप लोगों के लिए रीनो स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ओवरकमिंग ऑब्स्टिकल्स। तो देखिए इस वीक पर्सनल फ्रंट के लिए देखें तो जो भी इश्यूज मसले हैं बहुत ही करेजियसली आप उनको डील कर रहे हैं, उनको ओवरकम कर रहे हैं, उनको अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं, लेकिन कहीं यही जील, यही एंथुजियाज्म प्रोफेशनल फ्रंट में भी रखने की ज़रूरत है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द सेकेंड हाउस का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एग्जिस्टेंस। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं, लेकिन जब भी, भी ये कार्ड मेरे सामने आता है मुझे वो बचपन में टूटते हुए तारे वाली एक जो हम सब लोग मानते थे उसका याद आ जाता है। तो देखिए नटशेल में ये कार्ड कहीं कहता है कि जो भी विश आपकी आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड है, या तो इस वीक किसी भी लेवल पे वो पूरी हो रही है, या फिर जो भी इस वीक हो रहा है आपको ऐसा लग सकता है कि अब ये विश, अब ये डिज़ायर आपकी पूरी हो जाएगी। क्योंकि बचपन में जब भी, भी हम टूटता हुआ तारा देखते थे ना, तो हमें यही कहा जाता था कि झट से जो चाहते हो उसको मांग लो क्योंकि वो पूरा हो जाएगा। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहती हुई दिख रही हैं और एक मैजिकल सा इफेक्ट भी आप महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे जो चीज़ शायद आप नहीं एक्सपेक्ट कर रहे थे, आपने उम्मीद खोई थी, उससे रिलेटेड भी पॉजिटिव चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। All in all professional front से रिलेटेड ये वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। आपको ऐसा लग सकता है किस्मत आपका साथ दे रही है, लक आपको फेवर कर रहा है और बहुत ही कॉन्फिडेंटली आप भी अपने गोल, अपने मकसद के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए रिसेप्टिविटी का कार्ड है। तो देखिए रिसेप्टिविटी का कार्ड सबसे पहली चीज़ कहता है कि एक पैसिव एनर्जीज में इस वीक आप रह सकते हैं और सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा हो कि भाई आपने बहुत सबके लिए किया, आप बहुत हमेशा गिविंग वाली एनर्जीज में रहे, कहीं आपने इतना यू नो रिसीव नहीं किया या फिर आपने रिसीविंग वाली एनर्जीज को ब्लॉक किया। तो इस वीक कहीं आप रिसीव करने वाली एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि यस मुझे भी मिलना चाहिए, मेरे साथ भी कुछ अच्छा होना चाहिए या पॉजिटिव होना चाहिए, या फिर जो भी लव्ड वन है उनको भी मैं एक चांस दूं कि वो भी मेरे लिए कुछ करें। तो ये तो देखिए एक लिटरल मीनिंग हो गया। अदरवाइज ये कप्स का कार्ड है तो कहीं इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स को रिप्रेजेंट करता है। पर्सनल फ्रंट में आप थोड़ा सा इमोशनल हो रहे हैं, लविंग केयरिंग वाली एनर्जीज आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस के लिए रह रही हैं, या फिर कुछ के लिए हो सकता है कि आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस की तरफ से एक लविंग केयरिंग एनर्जीज आपको मिल रही हैं। तो देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए फिर से मैं कहूँगी इमोशंस, लव, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स से रिलेटेड चीज़ें ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। किसी खास रिलेशनशिप पे आप फोकस कर रहे हैं या फिर उससे रिलेटेड चीज़ें ज़्यादा हो रही हैं, या ओवरऑल ही लव्ड वंस, क्लोज वंस से आप कनेक्ट कर रहे हैं। ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग भी कुछ पाइसेस के लिए इस वीक रह सकती है। एंड इन जनरल या फिर guidance से आप लोगों के लिए आर्मिदलो स्पिरिट का कार्ड है और ये कार्ड कहता है सेट हेल्दी बाउंड्रीज। तो देखिए जब हम ओवर एक्साइटेड होते हैं, हालांकि देखिए आपके कार्ड्स ओवर एक्साइटमेंट की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन प्रोफेशनल फ्रंट में डेफिनेटली एक बहुत ही पॉजिटिव एनर्जीज की बात कर रहे हैं। तो देखिए किसी भी रीज़न की वजह से जब हम हेल्दी बाउंड्रीज नहीं क्रिएट करते हैं, अपने लिए स्टैंड्स नहीं लेते हैं, सामने वाले को ये नहीं बता पाते हैं कि भाई ये चीज़ हम बर्दाश्त करेंगे, ये चीज़ हम नहीं बर्दाश्त करेंगे, तभी सामने वाले, सामने वाला हमें फॉर ग्रांटेड लेना शुरू कर देता है या अदरवाइज़ भी हम परेशान होना शुरू हो जाते हैं। तो मैसेज आपके लिए यही है कि हेल्दी बाउंड्रीज ज़रूर क्रिएट करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।